Hi friend, welcome to CivilAmit. Friends, आज हम डिस्कस करने चल रहे हैं DSSSB JE का जो हमारा अभी एग्ज़ाम हुआ है, जो कि 22 तारीख को हमारा एग्ज़ाम था इलेक्ट्रिकल का। और चूँकि हम डिस्कस करेंगे सिविल इंजीनियरिंग सेक्शन का, जो कि junior engineer civil section officer एवं सिविल का था, जो कि हमारा एग्ज़ाम जो कि कंडक्ट कराया गया 27 जून को, 28 और 29, और तीन दिन में हमारा एग्ज़ाम हुआ और प्रत्येक दिन हमारा तीन तीन शिफ्ट था। टोटल हमारा 9 शिफ्ट में पेपर हुआ है। ठीक है फ्रेंड, तो पेपर का लेवल क्या था, किस शिफ्ट में कैसा हार्ड क्या आया है, नॉर्मलाइजेशन होगा कि नहीं, कितना एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकता है या सेफ स्कोर कितना रह सकता है टीयर 2 की तैयारी करने के लिए। ठीक है फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है यह हमारा फर्स्ट पेपर जो था टीयर 1, इसमें बेसिकली ये हमारा क्वालिफाइंग मार्क इसमें लाना है, इसके बाद आप टीयर 2 के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। ठीक है, तो कट ऑफ क्या रहने वाली है दिल्ली स्टूडेंट के लिए एवं अदर स्टूडेंट, अदर स्टूडेंट जो कि जनरल कैटेगरी में ही जो क्वालिफाई करेंगे, और ओबीसी जो ओनली दिल्ली के लिए ही वैलिड है, दिल्ली वाले स्टूडेंट ही ओबीसी कैटेगरी में, और एससी एसटी जो होगा ऑल ओवर इंडिया वाले बच्चे एससी एसटी में क्वालिफाई करेंगे। ठीक है, तो ये था हमारा तीन दिन, हमारा 27, 28, 29 तीन दिन पेपर हुआ। टोटल 9 शिफ्ट में पेपर हुआ था और जिसमें 200 मार्क था 9 शिफ्ट में। ठीक है, और 200 मार्क के 200 क्वेश्चन थे, जिसमें 100 टेक के थे और 100 नॉन टेक के। और उसमें जो 100 टेक्निकल था, टेक्निकल में भी हमारा जो कि 20 क्वेश्चन एक सेक्शन हमारा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल से था और बाकी सिविल इंजीनियरिंग से था। ठीक है, तो देखा जाए सिविल इंजीनियरिंग से केवल 80 क्वेश्चन आए हैं और रीजनिंग था, English, math, Hindi, GK, GS, total 5 section वहाँ से था, 5 सेक्शन यहाँ से, 200 क्वेश्चन 120 मिनट 2 आवर्स के लिए। तो हम बात कर लेते हैं इसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाली है सिविल इंजीनियरिंग सेक्शन का ओनली। और गुड अटेम्प्ट की बात करें, जो भी स्टूडेंट 160 प्लस या 155, 150 प्लस अटेम्प्ट किए हैं और उनकी अक्यूरेसी यदि 75 टू 80% है तो वो अपने आप को सेफ समझें। 75 अगर हम 160 मान के चलें, 80 नंबर अगर हम ले लें तो सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, वन एट्टी मार्क जो कि मैक्सिमम नंबर है, सेफ स्कोर है, इससे कम हमारा कट ऑफ जाने वाला है। और 70% अगर मार्क ले 112 मार्क। ठीक है, तो यदि 160 आप अटेम्प्ट किए हैं, उस आपकी एक्यूरेसी 70, 75 या 80 है तो आपका गुड अटेम्प्ट है और सेफ स्कोर है, ठीक है। मैक्सिमम अटेम्प्ट से को कोई बात नहीं होती। अगर एक स्टूडेंट 190 अटेम्प्ट किया और उसकी एक्यूरेसी ओनली 50% है तो वो वैसे ही बाहर हो जाएगा। तो हमारा यहाँ पे एक्यूरेसी बेसिकली मायने रखता है, आप कितना एक्यूरेसी किए हैं और कितना अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। तो आइए हम कट ऑफ देख लेते हैं क्या रहने वाले सेफ स्कोर। और हम बात करें सेफ स्कोर, तो ये सेफ स्कोर है, इससे कम ही हमारा कट ऑफ जाने वाली है, ठीक है। और जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है या टीयर वन वाला, इसमें केवल आपको क्वालिफाई, टीयर वन में आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप टीयर टू के लिए जो एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। अगर जिन भी स्टूडेंट का जो कि अदर स्टेट से हैं, दिल्ली के ना होकर वो सभी जनरल कैटेगरी में जाएंगे, क्वालिफाई करेंगे, तो 150 प्लस मार्क अगर आपके आ रहे हैं तो आप सेफ हैं, टीयर टू की तैयारी करना स्टार्ट कर दें, ठीक है फ्रेंड। और जो कि 2-3 महीने के अंदर हो जाएगा और इसका आंसर की एक महीने के अंदर आ जानी चाहिए वैसा। और ई डब्ल्यू एस की बात करें 105 नंबर हमारा सेफ स्कोर रहेगा। और O B C, O B C जो कि दिल्ली वाले स्टूडेंट ही ओ बी सी कैटेगरी में बिलोंग करेंगे, 105 प्लस है तो वो सेफ अपने आप को समझे। और एस सी एस टी जिसमें सभी स्टूडेंट वैलिड होंगे, अदर स्टेट के भी हों, अगर वो 100 प्लस मार्क उनके आ रहे हैं तो अपने आप को सेफ समझे, टीयर टू की तैयारी में लग जाएं, ठीक है। क्योंकि टीयर वन के बाद आपको मैक्सिमम टू मंथ्स का आपको टाइम मिलेगा, इसलिए आप अभी से ही तैयारी में लग जाए अगर आपको इतना मार्क आ रहे हैं। और जिन भी स्टूडेंट का नंबर कम आ रहे हैं या अटेम्प्ट नहीं कर पाए, चूँकि इसमें एक सेक्शन सबमिट करने के बाद आप दूसरे सेक्शन में तभी जा सकते हैं जब को, जब पहले सेक्शन को आप सबमिट कर रहे हैं, ठीक है। तो काफ़ी स्टूडेंट का ऐसा हुआ लास्ट में जाके सेक्शन छूट गए, जैसे सिविल इंजीनियरिंग का उन्हें क्वेश्चन आ रहा था लेकिन वो छूट गए क्योंकि वो लास्ट में थे, नाइन्थ टेंथ ये सब सेक्शन जो तो लास्ट में थे, तो वो भी टेंशन न लें क्योंकि अभी एस एस सी जे ई और डी डी ए जे का भी फार्म जो कि पंद्रह, पंद्रह तारीख तक है, पंद्रह या दस तक है, आप उसको फिलअप कर दें, आप तैयारी करते रहें, ठीक है फ्रेंड। ये हमारा मैक्सिमम सेफ स्कोर है, इससे कम हमारी कट ऑफ जाने वाली, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Okay, thank you.